दोस्तों इंडियन रेलोई फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी आई आरेपसी की बात के तो स्टॉक के अंदर आज भी काफी बड़ी गिराउट हो रही है और पिछले कुछ दिनों से लगातार गिराउट हो रही है श्टॉक ने एक जबरदस हाई बनाई और उसके बाद में गिराउट का दौर सुरू हो गया वैसे तो अलरी अगर आप देखे तो मैंने पहले ही डिसकस के लिए था आपके साथ में कि बजट के बाद यहां पे नर्मी आ सकती है यह श्टॉक बजट के पहले ही थोड़ा सा दबाव में अलड़ी आ चुका दा क्योंकि काफी जबरदस रीटन दे चुका दा अब यहां पे आगे की क्या संभावना बन लिए क्योंकि सरकार ने इस बजट में रेलवे सेक्टर के लिए बहुत सारी एनाउस्मेंट किये डिजिट की तरफ भी बढ़ता वो दिखाई दे सकता है लेकिन उसके पहले क्या संभावना बने क्या या पर गिरावट होगी या फिर इस लेवल पर खरीदारी कर ले नीचे काफी जारा गिरावट हो चुके इन सारी संभावना को तलासेंगे इस वीडियो के माद्यम से ल हमारे अपने चैनल ओनलाइन कमाई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो अभी तीन बजे के आसपास का टाइम है बाजर क्लोज होने में अभी आदा घंटा बाकी है बी ऐसी से सेक्ष्ट में मामुदी सी गिरावट है 80,069 के इस तर पे देख सकते हो कि 79 पॉइंट की गिरावट है तो यह अच्छी बात है कि फिर से बाजाने 80,000 के इस तर को अभी चुआ हुआ है वैसे निप्टी फाइनेंस सर्विस में गिरावट थोड़ी और ज्यादा है 23,048 के इस तर पे 0.50% की गिरावट है यह लगबग 10% की गिरावट है और IRFC में काफी बड़ी ग इस समय बिल्कुल निचले लेवल पर है 184 पर ट्रेड कर रहा है और 4.11% की गिरावट है अब आप देख सकते हो कि पिछले 15 तारिक से ही स्टॉक लगातार गिरावट की चपेट में एक भी दिन हमने पॉजिटिव क्लोजिंग नहीं देखी है और आप देख सकते हो कि जो स 20 तक चला गया दा 15 तारिक को और उसी दिन प्रॉफिट वुखिंगी चपेट में आ गया वह 239 से स्टॉक इस समय 184 पर आ चुका है तो लग रहा है कि यहां पे फिर से समय बन सकते हैं तकि थोड़ा समय लगेगा जरूर इसमें क्योंकि अभी भी बजट के अनॉंसमेंट क कि बड़ी गिरावट एक साथ मैंने हुए यानि 8 दिन से लगातार गिरावट हुए यानि 8 ट्रेडिंग से समय श्टॉक काफी ज्यादा गिरा है और लगातार यह गिरावट जारी है तो देख से तो कि 15 मार्च 2020 के बाद देख से तो कि यह पहली बार इसमें गिरावट दे देख से तो कि लगातार 9 ट्रेडिंग से से यहां पर इसमें गिरावट का दौर जारी है इस गिरावट के साथ श्टॉक का बाव इस समय 15 डेज के मूविंग एवरेज के करी पहुच गया है जो 182 रूपीज है आई रेपसी के शेयरों में 15 जुलाई 2029 का रिकॉर्ड बना जोन में आ रहा है तो इतनी बड़ी गिरावट के बावज़ भी जुलाई मैने में आई रेपसी के शेयरों में अभी एट परसें का पॉजिड रिटेन दिया है साल की सुरुआ से ही अब तक कंपनी के शेयरों में 84.59% की सांदार तेजी बन चुकि है जबकि पिछले एक सा में निवेशकों को 438% का इसने मल्टी बेग रिटन दिया है कंपनी के शेयरों में पैटन के मुताबिक जून तीमाई के दोरान 5.79 लाग छोटे शेयरों के शेयरों के शेयरों के शेयरों को खरीदे वाले छोटे शेयरों की संक्या बढ़कर 50.63 लाग तक हो चुकि है जब में पैलों मीचल फंडे भी जून तीमाई में अपनी इस्सेदारी बढ़ाई है मार्च में जो मीचल फंड की ओर्डिंग थी वो 0.18% के आसपास थी जो बढ़कर 0.55% हो चुकी है तो काफी बड़ा निवेश बड़ा है बड़े फंडा उसने और विदेशी पोर्टफोलो उन्होंने भी अच्छा खासा निवेश किया है F5 फिलाल इसमें बेट और वाच करे उन्होंने अपनी होल्डिंग नहीं बदलिये फिलाल सरकार का इसा पर 86.36% है और यहां पर सरकार को जो पब्लिक लिश्टेट कंपणियों के नियम बने हो उसके तैत 75% पर अपनी लिमि इंफ्राइशक्चर के लिए 252,200 रोबीस का यहां पर कैपेक्स रखा गया है और यह देख सकतो कि पिछली बार के मुकाबले बढ़ाया गया क्यों पिछली बार अंतरी मजट में 252,200 क्रोड के आसपस्ता जिसको बढ़ा दिया गया और 2023 के बजट की बात कर दिए 2,40,200 क् तो 28,000 क्रोड का जो बजट था वो अब 2,62,000 क्रोड तक पहुच गया है तो रेलवे के लिए सरकार ने जिस तरसे भारी बरकम इस बजट का आयलान किया उससे एक बात तो क्लेरली समझ में आती है कि बहुत सारे नए प्रोजेक्ट शुरू होंगे बहुत सारी नई ट्रेन शुरू करने का आयलन किया जिसमें वंदे भारत लगातार बढ़ेगी वंदे मेट्रो भी आएगी और इसके अलावा मुंबई अमदाबाद बुले ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है वो तेजी से आगे बढ़ रहा है नमो भारत ट्रेन भी आईगी तो बहुत सारी नई ट्रे ट्रेकनलोजी से पूरे हिंदुस्तान की सभी ट्रेकों को सुरक्षित कर लिया जाए तो यह जो कवच है ऑटोमेटिक ट्रेंज प्रोटेक्शन सिस्टम यह इसका इस समय बजट में इसके लिए खास प्रावदान रखा गया है सरकार आने वाले समय में सेप्टी के उपर ब एक बहुत बड़ी स्केरे पहल दिखाई दे लिए ऐसे हम हम कह सकते कि आने वाले समय एक अच्छी तेजी आपे देखना को मिल सकती है तो बहुत जदा गिरावट हो चुकी है आने वाले समय यह गिरावट ठहरेगी और फिर यहां से अच्छी तेजी बनेगी लोंग टम के गारेंटी भी सरकार लेती है और इसलिए इसका जो बीजनस मॉडल है वो सबसे सांधार है यहां पे कम्यूनिटी सेंटी वी श्टॉक के साथ बना हुआ है आप देखते हैं कि 71% बाइक की कॉल है 24% सेल की कॉल है और 5% होल की कॉल है इसका मतलब यह हो गया कि 100 में से 76% 194 का पहला सपोर्ट है यह टूटा तो श्टॉक आपको 183 तक जाता हो दिखाए दे सकता है गिरावट और जारी रही तो 166 तक जा सकता है तो पहला सपोर्ट और टूट चुका है अब तीसरे सपोर्ट का आपको खास द्यान दखना है इससे नीचे बड़ी गिरावट हो सकत नी 250 को पार कर सकता है ऐसे में एक अच्छा मौका है लोंग ठमकाने जरे लेके इस गिरावट का फाइदा उड़ा के खरिदारी करनी चीए लग रहा है कि जल्दी आप ए गिरावट ठमते को दिखाए देगी लेकिन फ्रेंड कोई भी इंवेस्मेंट करने से पहले अपने फाइनेंसल एडवाजेस बढ़ ले ले यह अपना खुद का रिसर्च करें क्योंको मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल परपरज के लिए ही बनाए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेजरू की जोड़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यो फ्रेंड्स